हेलो स्टूडेंट्स, आज हम स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान असहयोग आंदोलन की समाप्ति के बाद गठित स्वराज्य पार्टी के बारे में चर्चा करेंगे। स्वराज्य पार्टी की स्थापना सी आर दास अर्थात चित्तरंजन दास व मोतीलाल नेहरू ने मार्च 1923 ईस्वी में इलाहाबाद नामक स्थान पर अखिल खिलाफत स्वराज्य पार्टी के रूप में की, जिसको स्वराज्य पार्टी के नाम से भी जाना जाता था। स्वराज्य पार्टी की स्थापना का मुख्य उद्देश्य था असहयोग आंदोलन की समाप्ति के बाद कुछ राष्ट्रवादियों के द्वारा चुनाव में भाग लेकर और विधानमंडल में अंग्रेजों के साथ असहयोग की नीति का पालन करना अर्थात असहयोग को विधानमंडल में ले जाना था और इनमें उनको काफ़ी सफलता भी प्राप्त हुई। स्वराज्य पार्टी ने अपने को कांग्रेस के अभिन्न अंग के रूप में ही प्रचारित किया तथा अहिंसा व असहयोग में अपनी प्रतिबद्धता प्रकट की। सी आर दास स्वराज्य पार्टी के अध्यक्ष व मोतीलाल नेहरू सचिव थे। सितंबर 1923 ईस्वी में दिल्ली में मौलाना आज़ाद की अध्यक्षता में कांग्रेस के विशेष अधिवेशन में स्वराज्य पार्टी व उनके कार्यक्रमों को कांग्रेस के अंतर्गत मान्यता दे दी गई। इस प्रकार कांग्रेस एक और विभाजन से बच गई, क्योंकि कांग्रेस के अंतर्गत कुछ राष्ट्रवादी स्वराज्य के अंतर्गत जो कार्यक्रम किए जा रहे थे उसका विरोध कर रहे थे, क्योंकि गांधी जी का मानना था कि असहयोग आंदोलन के बाद कुछ रचनात्मक कार्य किए जाएँ ताकि जनता में वापस स्वतंत्रता आंदोलन या राष्ट्रवाद के प्रति भावना और ज़्यादा प्रबल की जाए। दिसंबर 1923 ईस्वी में काकीनाडा में हुए कांग्रेस के वार्षिक अधिवेशन में कांग्रेस कार्यकर्ताओं को चुनाव लड़ने व मतदान करने की अनुमति 1923-24 में मिल गई। 6 नवंबर 1924 ईस्वी को गांधी जी, सी आर दास और मोतीलाल नेहरू के मध्य एक समझौता हुआ, जिसके अंतर्गत यह तय हुआ कि स्वराज्य पार्टी अपना काम कांग्रेस से स्वतंत्र होकर एक स्वायत्त निकाय के रूप में करेगी।
तथा स्वराज पार्टी का अलग सचिवालय होगा। यह समझौता गांधी दास समझौता के नाम से प्रसिद्ध है। 1924 ईस्वी में कांग्रेस के बेलगाम में हुए वार्षिक अधिवेशन में गांधी दास समझौते की पुष्टि कर दी गई। 1923 ईस्वी के विधानमंडल चुनाव में स्वराज पार्टी के घोषणा पत्र में उन्होंने यह प्रतिज्ञा ली कि वे केंद्रीय व प्रांतीय विधान परिषदों में सरकार के कामकाज को बाधित करेंगे। स्वराज पार्टी को मदन मोहन मालवीय, जयकर व विठल भाई पटेल जैसे राष्ट्रवादी नेताओं का समर्थन भी प्राप्त था। 1923 के चुनाव में स्वराजियों ने केंद्रीय विधानमंडल की 101 में 42 सीटों पर जीत हासिल की। प्रांतीय विधानमंडल में मध्य प्रांत में स्वराज पार्टी को स्पष्ट बहुमत मिला। बंगाल में वे सबसे बड़े दल के रूप में उभरे तथा बम्बई व उत्तर प्रदेश में संतोषजनक सफलता मिली। स्वराज पार्टी को मद्रास और पंजाब में आशा के अनुरूप सफलता नहीं मिली। 1925 ईस्वी में विठल भाई पटेल केंद्रीय विधान परिषद में असेंबली के अध्यक्ष चुने गए। यह स्वराज्य पार्टी की एक बड़ी जीत थी। मोतीलाल नेहरू के नेतृत्व में स्वराजियों ने 1924 ईस्वी में एक संशोधन प्रस्तुत किया और मांग की कि भारतीय संविधान का निर्माण भारतीय संविधान सभा के द्वारा ही होना चाहिए। अब हम स्वराज पार्टी या स्वराजियों की विधानमंडल में प्रमुख उपलब्धियों के बारे में देखते हैं, जिसमें पहली उपलब्धि थी कि 1919 के अधिनियम की जाँच के लिए 1924 ईस्वी में मुडीमैन समिति नियुक्त करवाना। Sir Alexander Muddiman governor general की कार्यकारिणी परिषद में गृह सचिव थे, जिनकी अध्यक्षता में यह समिति नियुक्त की गई थी। दूसरी सफलता थी कपास पर लगे उत्पादक शुल्क की समाप्ति व नमक कर में कटौती। तीसरी, श्रमिकों व मजदूर संघों के लिए कार्य। नगरपालिका चुनाव में सी आर दास कलकत्ता के मेयर, अहमदाबाद में विठल भाई पटेल, पटना में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद तथा इलाहाबाद में पंडित जवाहरलाल नेहरू मेयर चुने गए।
अब हम स्वराज पार्टी में संकट के बारे में अध्ययन करेंगे। जून 1925 ईस्वी में चित्तरंजन दास की मृत्यु के बाद स्वराज पार्टी कमज़ोर हो गई तथा पार्टी दो गुटों में बट गई। सरकार के साथ सहयोग करने वाला स्वराज पार्टी का गुट प्रत्युत्तरवादी रेस्पॉन्सिविस्ट कहलाया। यह गुट हिंदू हितों की रक्षा के लिए सरकार के साथ सहयोग करने का इच्छुक था। इस गुट में M C Kelkar, M R Jayakar व मदन मोहन मालवीय आदि थे। बम्बई के स्वराजवादियों ने प्रत्युत्तरवाद या प्रतियोगी सहयोग की नीति का समर्थन किया तथा मध्य प्रांत में तो विधानसभा में स्वराज दल के अध्यक्ष Shri S V Tambe governor की कार्यकारिणी परिषद के सदस्य भी बनाए गए। इस प्रकार चित्तरंजन दास और मोतीलाल नेहरू द्वारा गठित स्वराज पार्टी का अंत हुआ। अब हम साइमन कमीशन जो कि 1927-28 ईस्वी में भारत में आया, उसके बारे में अध्ययन करेंगे। 1919 ईस्वी के भारत शासन अधिनियम में यह प्रावधान था कि अधिनियम पारित होने के 10 वर्ष बाद एक संवैधानिक आयोग की नियुक्ति की जाएगी, जो इस बात की जाँच करेगा कि अधिनियम कहाँ तक सफल रहा तथा भारत उत्तरदायी शासन की दिशा में कहाँ तक जा रहा है। किंतु आयोग की नियुक्ति प्रधानमंत्री बाल्डविन के नेतृत्व में ब्रिटेन की तत्कालीन कंजर्वेटिव पार्टी ने समय से दो वर्ष पूर्व ही कर दी, क्योंकि उन्हें आशंका थी कि 1928 के चुनाव में लेबर पार्टी जीतेगी और भारत समर्थक सदस्यों का वैधानिक आयोग नियुक्त कर सकती है। नवंबर 1927 ईस्वी में भारत के राज्य सचिव लॉर्ड बार्किनहेड द्वारा सर जॉन साइमन की अध्यक्षता में सात सदस्य वाला साइमन कमीशन नियुक्त किया गया। इसमें सभी सदस्य अंग्रेज थे, अतः कांग्रेस ने इसे श्वेत कमीशन कहा। जॉन साइमन के अलावा अन्य सदस्य थे Botham, Stith Connell, Lennox, Cadogan, Clement Attlee तथा बर्नोन हार्ट।
11 दिसंबर 1927 ईस्वी को इलाहाबाद में हुए सर्वदलीय सम्मेलन में साइमन कमीशन का बहिष्कार करने का निर्णय किया गया, क्योंकि इसमें एक भी भारतीय सदस्य नहीं था। यद्यपि इस समय ब्रिटिश संसद में लॉर्ड सिंघा तथा श्री सक्तालवाला दो भारतीय सदस्य थे। क्योंकि जब कांग्रेस और अन्य भारतीय संगठनों ने यह पूछा कि भारत की समस्या का समाधान करने के लिए आप इस कमीशन का गठित गठन कर रहे हो और इसमें एक भी भारतीय सदस्य शामिल नहीं है, तो अंग्रेजों ने इसका ये जवाब दिया कि चूंकि संसद में कोई भी भारतीय सदस्य नहीं है इसलिए हम भारतीयों को नियुक्त नहीं कर रहे। लेकिन उस समय ब्रिटिश संसद में दो सदस्य भारतीय थे, यदि अंग्रेज चाहते थे इनको इस कमीशन में नियुक्त कर सकते थे। लॉर्ड इरविन के सुझाव पर भारतीयों को साइमन कमीशन के बाहर रखा गया था, क्योंकि उस समय गवर्नर जनरल भारत के लॉर्ड इरविन थे। दिसंबर 1927 ईस्वी में मुस्लिम लीग के दिल्ली अधिवेशन में मोहम्मद अली जिन्ना ने चार प्रस्ताव, जिनको दिल्ली प्रस्ताव के नाम से जाना जाता था, रखे, जिन्हें वे भारत के संविधान के भावी मसौदे में शामिल करना चाहते थे। कांग्रेस ने दिसंबर 1927 के मद्रास अधिवेशन में दिल्ली प्रस्तावों को स्वीकार कर साइमन कमीशन के बहिष्कार का प्रस्ताव पारित किया। इससे साइमन कमीशन के बहिष्कार पर सर्वसम्मति को अधिक बल मिला। तेज बहादुर सप्रू के लिबरल फेडरेशन, मुस्लिम लीग, किसान मजदूर पार्टी, हिंदू महासभा, फिक्की आदि ने भी साइमन कमीशन के बहिष्कार का पूर्णतः समर्थन किया। लेकिन बाद में मोहम्मद शफ़ी के नेतृत्व में मुस्लिम लीग का एक गुट, हालांकि मुस्लिम लीग समर्थन कर रही थी, लेकिन मोहम्मद शफ़ी के नेतृत्व में मुस्लिम लीग का एक गुट साइमन कमीशन का समर्थक बन गया। इसके अलावा मद्रास की जस्टिस पार्टी और पंजाब की यूनियनिस्ट पार्टी ने भी आयोग का समर्थन किया। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के नेतृत्व में संचालित डिप्रेस्ड क्लास एसोसिएशन, दलित वर्ग संघ और हरिजनों के कुछ संगठनों ने साइमन कमीशन का सहयोग किया। सेंट्रल सिख संघ और ऑल इंडिया अछूत फेडरेशन ने भी आयोग का विरोध नहीं किया।
तीन फरवरी 1928 ईस्वी को कमीशन आयोग बम्बई पहुँचा तो उसे काले झंडे दिखाए गए व साइमन गो बैक के नारे लगाए। वह बम्बई में हड़ताल रखी। लखनऊ में खलीकुज्जमा और मद्रास में टी प्रकाशम ने आयोग का विरोध किया। लख लखनऊ में जवाहरलाल नेहरू व गोविंद बल्लभ पंत को आयोग का विरोध करते हुए लाठियाँ भी खानी पड़ी। लाहौर में लाला लाजपत राय के नेतृत्व में आयोग विरोधी भीड़ पर पुलिस ने लाठीचार्ज किया। वह लाला लाजपत राय को क्रूर तरीके से लाठियों से पीटा, जिससे कुछ दिन बाद लाला जी की मृत्यु हो गई। मरने से पूर्व लाला लाजपत राय ने कहा कि मेरे ऊपर जो लाठियों के प्रहार किए हैं, वही एक दिन ब्रिटिश साम्राज्य के ताबूत में आखिरी कील साबित होगा। साइमन कमीशन को दो बार फरवरी मार्च 1928 तथा अक्टूबर 1928 से अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस तक भारत की यात्रा की तथा इसका साइमन कमीशन ने मई 1930 में अपनी रिपोर्ट पेश की, जिसे लंदन में आयोजित गोलमेज सम्मेलन में इसे शामिल किया गया। धन्यवाद।